मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 10 सितंबर रविवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन? आज के दिन कौन से क्षेत्र में कार्य करने से आपको बेहतर सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकेंगी? आपके जीवन में व्यापार को लेकर किस प्रकार से योजनाओं को बना सकोगे जिनसे कि आपको धन की प्राप्ति होगी? ग्रह गोचर की स्थितियां आज क्या रहेंगी? आप लोगों के जीवन में पैसों से जुड़ी जो परेशानियां चल रही हैं उनसे आप किस प्रकार से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं? मित्रों, आपको बताएंगे आज आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा, आपको कौन से क्षेत्र में कार्य करने समय सावधान रहना होगा, कौन सी यात्रा आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आपके जीवन में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा और माता धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा किस प्रकार से होने वाली है। मित्रों, आज का दिनचर्या आपका कैसा रहेगा आपको बताएंगे इन सभी के बारे में सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज का दिन आपके लिए बेहतरीन और काफ़ी सुखद रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। आपके लिए बिजनेस और व्यापार के क्षेत्र में बेहतरीन सफलता की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आज का दिन छात्रों के लिए भी काफ़ी बड़ी खुशखबरी देने वाला है। आज का दिन आपके परिवार के लिए कुछ नई खुशियां लाने वाला है। व्यापार में आपको अपने सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होगा जिससे आपको अच्छा लगेगा और आपको अच्छा खासा धन की प्राप्ति होने वाली है। कार्यक्षेत्र में भी आप लोगों के लिए काफ़ी बड़ा शुभ और बेहतरीन समय रहेगा। आज जिन लोगों का बर्थडे है वो अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर सकते हैं। आपको किसी खास और शांत जगह घूमने जाने का मौका भी प्राप्त होने वाला है। आज के दिन रुके हुए कई कार्य आपके पूरे होंगे। आज का दिन आपका बढ़िया रहेगा। आपके विचारों में महत्वपूर्ण बदलाव आएगा। आप सभी चुनौतियों को दरकिनार करके तरक्की की राह पर बढ़ोगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आप लोगों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आपको अचानक कहीं से बुलावा आने वाला है जिससे कि आपको धन संपत्ति की प्राप्ति होगी। यह बुलावा आपके बिजनेस व्यापार को बढ़ाने से लेकर हो सकता है, बिजनेस से संबंधित हो सकता है और किसी भी फैसले पर आपको अपनी राय देने में काफ़ी अच्छी और बड़ी खुशखबरी मिलेगी। आपके लिए आपकी राय कारगर साबित होगी। जीवन साथी की सहायता से आपको किसी बड़े कार्य में अच्छा रिजल्ट की प्राप्ति होगी। व्यापार में भी आपको उत्तम लाभ के योग बने हुए हैं। दाम्पत्य जीवन भी आपका खुशहाल और खुशनुमा बना रहेगा। आज का दिन रोज की अपेक्षा बेहतरीन रहने वाला है। पहले से काफ़ी अच्छा और सुंदर सा दिन आपका रहेगा। आप किसी नए विचार को बना सकोगे। आप कोई नया सा बिजनेस भी स्टार्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। आप अपने बजट, जो आपका बजट है उसी के अनुसार आप इन्वेस्ट करने की अवश्य कोशिश करें, आपके लिए यह अच्छा रहेगा। जो लोग इस राशि के छात्र हैं वो पिछले दिनों के छूटे हुए सिलेबस को पूरा कर सकेंगे। पढ़ाई लिखाई के प्रति आपकी जागरूकता बढ़ेगी। सिंगर्स के लिए आज का समय काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने के लिए रहेगा, जिससे कि आपको भविष्य में कोई अच्छा अवार्ड भी मिलने वाला है। महिलाओं के लिए आज कामकाज में व्यस्तता बनी रहेगी। महिलाएं कामकाज को लेकर थोड़ी सी ज़्यादा ही जागरूक रहेगी। घर में मेहमानों का आवाजाही बना रहेगा। आज लवमेट के लिए भी दिन काफ़ी शुभ रहेगा। एक दूसरे की भावनाओं को आप कद्र करें। अचानक से धन लाभ होने से आपकी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी। मित्रों, आपके जीवन में पैसों से संबंधित अगर किसी भी प्रकार की परेशानियां हैं तो वह परेशानियां भी आपकी जल्दी ही दूर होने वाली हैं। आपको आपके कार्यक्षेत्र में पहले की अपेक्षा काफ़ी धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है। आज का दिन आपके लिए लाभदायक साबित होगा। कामकाज के प्रति आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी और आपको तरक्की की ओर ले जाएगा। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेने से बचें, क्योंकि अगर आप जल्दबाजी में कोई निर्णय लोगे तो आपके लिए मुसीबतों का कारण बन सकता है। इसलिए जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। जो भी करें सोच समझ कर करें। आपको अपनी रूटीन और अभ्यास को बेहतरीन बनाए रखने की आवश्यकता होगी। इस राशि के जो लेखक हैं उन लोगों को कोई किताब लिखने का मौका मिल सकता है या कोई किताब पब्लिश करने की योजना बना सकते हैं जो लोगों को काफ़ी पसंद आएगी। बाहर का ऑयली खाना अवॉइड करना अच्छा रहेगा। आपके जीवन की नए सिरे से शुरुआत आप कर सकोगे। आपके व्यापार व्यवसाय में काफ़ी गति।